Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको Princess Cut Blouse की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग करूंगी, तो उसके लिए मैंने कपड़ा लिया हुआ है और इसको सिंपल एक फोल्ड में रखा है। यहाँ से ओपन साइड है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है और ये फ्रंट पार्ट की लेंथ है। और लेंथ के लिए सबसे पहले हमें ऊपर आधा इंच का मार्जिन ले लेना है सिलाई में जो दबेगा उसके लिए, तो इसको मैंने स्ट्रेट कर दिया। अब इस लाइन से नीचे की तरफ को हमें ब्लाउज़ की रेडी लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो जितने भी आपको ब्लाउज़ की रेडी लेंथ चाहिए आप उसमें से एक इंच ज़्यादा लीजिए, क्योंकि फ्रंट वाला पार्ट हम एक इंच बढ़ा के कट करते हैं। तो जैसे मुझे चाहिए रेडी लेंथ 13.5 इंच की, तो उसमें से एक इंच ज़्यादा मैं ले रही हूँ, तो आया 14.5 इंच। साथ ही साथ आधा इंच का मार्जिन ले रही हूँ जो नीचे बॉटम में डबल फोल्ड होगा उसके लिए, तो मैंने यहाँ पर इसलिए 15 इंच की इसकी लेंथ ली है। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से अंदर को शोल्डर के लिए निशान लगाना है। तो डीप नेक का ब्लाउज़ है तो इसके शोल्डर से 5 इंच के रख रही हूँ। अब यहाँ से नीचे को आर्म होल के लिए निशान लगाना है, तो 5.5 इंच पे मैं आर्म होल के लिए निशान लगा रही हूँ और इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ पर हमें बस्ट के लिए निशान लगाना है, तो जितना भी आपका बस्ट साइज़ है आप उसको 4 से डिवाइड कर दीजिए और निशान लगाइए। जैसे मैं यहाँ पर 34 यानी कि 34 साइज़ का ब्लाउज़ बना रही हूँ, तो उसको मैंने 4 से डिवाइड किया तो 8.5 इंच, तो मैंने 8.5 इंच पे यहाँ पर निशान लगाया और इसको हमें यहाँ आर्म होल वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ नीचे की तरफ पे एक वेस्ट के लिए यानी कि कमर के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपकी कमर है आप उसको 4 से डिवाइड करिए और निशान लगाइए। जैसे मेरी कमर है 28 इंच की, तो उसको 4 से डिवाइड किया तो आया 7 इंच, तो इसलिए मैंने यहाँ पे 7 इंच पे निशान लगाया। अब हमें यहाँ ये कमर वाले हिस्से में और बस्ट में थोड़ा थोड़ा सा मेजरमेंट एक्स्ट्रा बढ़ाना है। तो बस्ट में कितना बढ़ाना है वो मैं बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पर अब हम 1 इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा बढ़ाएंगे, क्योंकि जब हम यहाँ प्रिंसेस कट को कट करेंगे और उसको ज्वाइन करेंगे तो दोनों तरफ से हमें आधा आधा इंच का मार्जिन चाहिए होगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर बस्ट में 1 इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा बढ़ाया और इसको भी मैं यहाँ पे स्ट्रेट कर देती हूँ। अब इसके बाद यहाँ कमर वाले हिस्से में हमारा जो प्रिंसेस कट आएगा उसकी जो चौड़ाई होगी वो आएगी 1.75 इंच की, तो उसके लिए मैं यहाँ पर 1.75 इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा बढ़ा रही हूँ। और जब हम ये प्रिंसेस कट को कट करके ज्वाइन करेंगे तो दोनों तरफ से आधा आधा इंच का कपड़ा हमें और चाहिए होगा, तो टोटल हो गया 1 इंच। तो 1 इंच का मैंने और कपड़ा एक्स्ट्रा बढ़ा लिया यहाँ पर। अब इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। इसके बाद यहाँ साइड में 1 से 1.5 इंच का मार्जिन ले लीजिए, तो मैंने 1.5 इंच का मार्जिन यहाँ पे ले लिया है और इसको भी मैं यहाँ साइड में ज्वाइन कर दे रही हूँ। अब फ्रंट आर्म होल के लिए यहाँ कोने से बाहर की तरफ को हमें 1 इंच यानी कि 1 इंच पे निशान लगाना है और यहाँ पर हल्का सा घुमाव देते हुए हमें फ्रंट का आर्म होल कर्व बना लेना है। तो ये फ्रंट का आर्म होल कर्व बन गया है यहाँ पर। अब यहाँ पर हमें 3 इंच पे नेक विड्थ के लिए निशान लगाना है गले की चौड़ाई के लिए, और थोड़ा सा शोल्डर को डाउन कर लेना है 2 पॉइंट तक। अब यहाँ शोल्डर से नीचे की तरफ को हमें 10 इंच पे बस्ट पॉइंट यानी कि टक्स पॉइंट के लिए निशान लगाना है, तो 10 इंच पे मैंने निशान लगाया।
और ये फोल्डेड वाली साइड से इस पॉइंट की जो दूरी है वो 3.75 इंच के करीब होनी चाहिए। तो 3.75 इंच पे मैंने यहाँ पे इस तरह से निशान लगा लिया है। अब यह नीचे की तरफ पे हमें यहाँ पर साढ़े तीन इंच यानी कि 3.5 इंच पे एक निशान लगाना है। इसके बाद इन दोनों पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट लाइन से यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। अब इस पॉइंट से बाहर की तरफ को यानी कि जहाँ पे मार्जिन है ना उधर की साइड को 1.75 इंच पे निशान हमें लगाना है और इस पॉइंट से ऊपर की तरफ को अब हमें दो इंच पे एक निशान और लगाना है। अब इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह से ज्वाइन करना है और हल्का सा घुमाव देते हुए हमें यहाँ ऊपर वाले पॉइंट पे भी इसको ज्वाइन कर देना है। देखिए इस तरह से। तो ये मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर दिया। अब इस पॉइंट को यहाँ आमोल वाले पॉइंट पर हल्का सा घुमाव देते हुए हमें इसमें भी ज्वाइन कर देना है। तो ये यहाँ पे प्रिंसेस कट का शेप बन गया। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड में ऊपर की तरफ को हमें साढ़े तीन इंच यानी कि थ्री पॉइंट फाइव इंच पे एक निशान लगाना है और ये जो मार्जिन वाली साइड है यहाँ पर हमें टू पॉइंट फाइव इंच यानी कि ढाई इंच पे एक निशान लगाना है। इसके बाद इन दोनों पॉइंट्स को हमें हल्का सा घुमाव देते हुए इस तरह से यहाँ पे ज्वाइन कर देना है और ये बेल्ट हमारी नीचे को बन गई है। अब फ्रंट नेक की डीपनेस के लिए निशान लगाना है। तो यहाँ शोल्डर वाले पॉइंट से सात इंच का मैं फ्रंट नेक की डीपनेस ले रही हूँ और हल्का सा घुमाव देते हुए यहाँ पर हमें इसका वी शेप बना लेना है इस तरह से। तो इसको मैंने यहाँ नीचे ये बेल्ट वाले हिस्से तक थोड़ा सा ज्वाइन किया है क्योंकि यहाँ तक मैं इसको ओपन रखने वाली हूँ और शोल्डर में आधा इंच का हमें मार्जिन ले लेना है। अब नेकलाइन में थोड़ा सा हल्का सा मार्जिन लेते हुए हमें इसको कट करना है नीचे बेल्ट तक। तो देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। अब बाकी का सेम मेजरमेंट के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अब यहाँ बेल्ट में हमें आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कट करना है, ध्यान दीजिएगा। और इस पार्ट को भी फेंकना नहीं है, इसको संभाल के रखना है। अब हम ये प्रिंसेस कट को कट करेंगे सेम मार्किंग के ऊपर। तो ये मैंने यहाँ पर प्रिंसेस कट भी कट कर लिया है। अब हमें इसकी बेल्ट की कटिंग करनी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कपड़े का टुकड़ा लिया हुआ है और लंबा सा मैंने ये टुकड़ा लिया हुआ है। और अब ये जो हमने अभी बेल्ट कट करी थी उसको इसके ऊपर एक साइड से मिलाते हुए इस तरह से हमें रखना है और ध्यान रहे फोल्डेड वाली साइड फोल्डेड वाली साइड की ओर को होनी चाहिए। अब हमें यहाँ ऊपर की तरफ पे आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इसकी कटिंग करनी है। तो आधा इंच का मार्जिन ले लिया, अब इसकी कटिंग कर लेनी है। तो बेल्ट की कटिंग हो चुकी है। इस पार्ट को अब आप हटा दीजिए। अब हमारी ये वाली बेल्ट कपड़े में अटैच होगी। अब मैं बैक वाले पार्ट की कटिंग करूँगी। तो उसके लिए मैंने कपड़ा लिया है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है और यहाँ से ओपन साइड है, मेरी तरफ को है ओपन साइड इस बार। और ये लेंथ है हमारे ब्लाउज़ की। तो पहले हम आधा इंच का मार्जिन ले लेंगे जैसे हमने पहले लिया था, और इसको भी स्ट्रेट कर देना है। अब इस लाइन से नीचे को हमें बैक पार्ट की लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपको ब्लाउज़ की रेडी लेंथ चाहिए आप उतने पे निशान लगा लीजिए और आधा इंच का मार्जिन ले लीजिए, सिलाई में दबेगा उसके लिए।
तो मुझे 13.5 इंच की रेडी लेंथ चाहिए, तो मैंने आधा इंच का मार्जिन और लिया है तो आया 14 इंच, तो इसलिए मैंने 14 इंच की इसकी लेंथ ली है। बस ध्यान रहे बैक में हमें लेंथ को एक्स्ट्रा नहीं बढ़ाना है, जितना रेडी लेंथ है उतनी ही लेनी है। अब ये जो ओपन वाली साइड है यहाँ से अंदर को हमें आधा आधा इंच का मार्जिन ले लेना है हुक और आई के लिए। तो इसको मैंने सीधा कर दिया स्ट्रेट लाइन से। अब ये लाइन से अंदर को हम बाकी का मेजरमेंट लेंगे। ये जो आधा इंच का मार्जिन है इसको इंक्लूड नहीं करना है। तो ये लाइन से अंदर को मैं पहले पाँच इंच पे शोल्डर के लिए निशान लगा रही हूँ। अब इस पॉइंट से नीचे को साढ़े पाँच इंच पे हमें आर्म होल के लिए निशान लगाना है और इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर बस्ट के लिए हमने यहाँ पर साढ़े आठ इंच पे निशान लगाया था फ्रंट में, उतने पे ही हम यहाँ पे भी निशान लगाएंगे और इसको आर्म होल वाले पे ज्वाइन कर देंगे स्ट्रेट लाइन से। और कमर के लिए भी हमारी कमर 28 थी तो यहाँ पर मैंने सात इंच पे निशान लगाया था कमर के लिए पहले। अब देखिए बैक पार्ट में यहाँ बस्ट वाले हिस्से में कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं बढ़ाना है हमें मेजरमेंट को, बस कमर वाले हिस्से में हम यहाँ पे एक इंच के डार्ट डालेंगे तो उसके लिए कमर में एक इंच का कपड़ा हमें एक्स्ट्रा बढ़ाना है। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट लाइन से यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है और साइड में एक से डेढ़ इंच का हमें मार्जिन ले लेना है, इसको भी ज्वाइन कर देना है। अब बैक का आर्म होल कर्व बनाना है तो उसके लिए यहाँ कोने से 1.5 इंच यानी कि डेढ़ इंच पे हम निशान लगाएंगे और इसको हल्का सा घुमाव देते हुए यहाँ पर बैक का आर्म होल कर्व बना लेंगे। अब यहाँ कमर वाले हिस्से पे मार्जिन से अंदर को हमें साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है और इस पॉइंट से ऊपर की तरफ को हमें चार से साढ़े चार इंच लगभग पे इतने पे निशान लगा लेना है और इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेना है। अब इस लाइन की दोनों तरफ पे हमें आधा आधा इंच पे मार्क निशान लगाना है और इन दोनों पॉइंट्स को ऊपर स्ट्रेट लाइन से हमें ज्वाइन कर लेना है। तो ये हमारी डार्ट बन गई है। यहाँ पर बैक नेक की डीपनेस के लिए मैं यहाँ पर साढ़े आठ इंच पे निशान लगा रही हूँ और इस पॉइंट से अंदर की तरफ को हमें 3.5 इंच यानी कि साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है और इसको स्ट्रेट ज्वाइन कर देना है। और जो बैक पार्ट की नेक विड्थ है वो भी हमें तीन इंच की ही लेनी है और तीन इंच पे निशान लगाया और इसको भी ऊपर हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो ये बॉक्स बन गया है। अब यहाँ पे हमें हल्का सा घुमाव देते हुए नेक का शेप बना लेना है और थोड़ा सा शोल्डर डाउन करना है और मार्जिन ले लेना है। मार्किंग हो चुकी है बैक पार्ट की। अब सेम इसके ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। नेक लाइन में थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए हमें कट करना है जितना हमने फ्रंट पार्ट में लिया था। अब ये जो मार्किंग है इसको इसके पीछे तरफ पे भी हमें ट्रेस कर लेना है। अब जैसे हमने ये कट किया फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट, सेम इसी तरह से हमें मेन कपड़ा भी कट कर लेना है। तो मैंने देखिए मेन कपड़े में भी कटिंग कर ली है इसकी। और अब मैं इसका जो फ्रंट पार्ट है उसको कैसे स्टिच करना है वो आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने फ्रंट वाला पार्ट ले रखा है और देखिए अस्तर वाले कपड़े के ऊपर मैंने मेन वाला फैब्रिक रखा हुआ है और सेम इसी तरह से बाकी के पार्ट्सों को भी ऐसे ही रखा हुआ है मैंने।
और देखिए जो ऊपर की तरफ देख सकते हैं, ऊपर की तरफ पे ये कपड़े की सीधी तरफ है। अब हमें इसके चारों तरफ पे कच्ची सिलाई लगा के अस्तर और मेन फैब्रिक को ज्वाइन कर लेना है। आप चाहें तो फैब्रिक ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको फैब्रिक ग्लू से दोनों अस्तर और मेन फैब्रिक को चिपका लिया है। अब इसका जो ये छोटा वाला पार्ट है इसको हमें ज्वाइन करना है। तो इसको मैं इस तरह से पलट के रख रही हूँ और यहाँ नीचे की तरफ से इस तरह से मिलाते हुए हमें इसके प्रिंसेस कट में सिलाई लगा लेनी है। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने इसमें यहाँ पर सिलाई लगा ली है और सीधी तरफ को पलटने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब सेम इसी तरह से हमें दूसरा वाला पार्ट भी बना लेना है। तो देखिए दोनों पार्ट्स मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर लिए हैं। अब हमें इसमें पाइपिंग लगानी है इसके गले में। तो पाइपिंग लगाने के लिए मैं यहाँ पर एक मेरे पास रिबन है, मैं रिबन का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास मैचिंग कलर का कपड़ा नहीं है अभी अवेलेबल। तो मैं इस रिबन से इसमें लेस लगाऊंगी। तो सीधी तरफ पे हमें इस तरह से रखना है और इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए इसके नेकलाइन वाले हिस्से में सीधे तरफ पे मैं यहाँ पे पाइपिंग को रख रही हूँ और इस तरह से हमें यहाँ पे इसमें पूरे नीचे बॉटम वाले हिस्से तक इसमें पाइपिंग लगा लेनी है। तो इसमें मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब हमें इसको बचे हुए कपड़े को पीछे की तरफ को पलट देना है और इस तरह से यहाँ पे इसमें पाइपिंग लगा लेनी है। अगर आप कपड़ा यूज़ कर रहे हैं तो आप कपड़े में उरे पट्टी को यूज़ करिएगा। तो देखिए इसमें मैंने यहाँ पर पाइपिंग लगा दी है पूरे बॉटम तक नेकलाइन में और सेम इसी तरह से हमें इसका जो दूसरा वाला पार्ट है उसमें भी पाइपिंग लगा लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों पार्ट से मैंने यहाँ पे पाइपिंग लगा ली है। अब इन दोनों पार्ट्स को हमें सेंटर से ज्वाइन करना है इस तरह से। तो इसको ज्वाइन करने के लिए मैं एक कपड़े का टुकड़ा ले रही हूँ, ये पट्टी मैंने बनाई है और इसको यहाँ दोनों कपड़ों के नीचे हमें यहाँ पे रखना है इस तरह से और इसमें चारों तरफ से सिलाई लगा के इसको ज्वाइन कर लेना है। अगर आपको लग रहा है कि आपका नेक थोड़ा ज़्यादा डीप हो गया है तो आप पट्टी को थोड़ा ऊपर से लगाइएगा इस तरह से, लेकिन मैं इसको नीचे से ही लगा रही हूँ। तो अब मैं इसमें भी यहाँ पे सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको सिलाई लगा के ज्वाइन कर लिया है। अब इसका जो बॉटम वाला हिस्सा है इसमें हमें पाइपिंग लगानी है। तो पाइपिंग लगाने के लिए मैं वापस से रिबन का ही यूज़ कर रही हूँ। आपके पास अगर उरे पट्टी है तो आप उसको डेढ़ से पौने दो इंच करीब चौड़ी पट्टी कट कीजिएगा। अब हमें इसको बिल्कुल सेंटर से फोल्ड कर देना है और फोल्ड करने के बाद इसको हमें कपड़े की सीधी तरफ पे रखना है। देखिए सीधी तरफ है, सीधी तरफ पे हमें यहाँ बॉटम में रखना है इसको ऊपर की तरफ करते हुए। और अगर आपकी चौड़ी पट्टी है तो नीचे से स्टार्ट होगी, लेकिन मेरा रिबन थोड़ा पतला है इसलिए मैं इसको आधा इंच ऊपर पे रखते हुए इस तरह से सिलाई लगा रही हूँ।
तो देखिए मैंने इसमें यहाँ पर सिलाई लगा ली है साइड तक। अब हमें इसकी जो नीचे की बेल्ट है उसको ज्वाइन करना है इसमें। तो बेल्ट के लिए जो हमने बेल्ट का कपड़ा कट किया था वो मैं ले रही हूँ। तो यहाँ पर इसको ओपन करके रखना है और ये सीधी तरफ है कपड़े की, सीधी तरफ के ऊपर हमें अस्तर के कपड़े को इस तरह से रखना है और इसकी जो नीचे वाली साइड है स्ट्रेट वाली, इसमें हमें आधा इंच की दूरी पे इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए इसमें मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब हमें इसको सीधी तरफ को पलट देना है और इसको पलटने के बाद आप इसमें प्रेस कर लीजिए, जिससे इसमें फिनिशिंग आ जाएगी। तो मैंने इसमें प्रेस कर लिया है। अब इसको हमें अपने ब्लाउज़ में अटैच करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं बेल्ट थोड़ी सी बड़ी है क्योंकि अपर वाले पार्ट में हमने यहाँ पे डार्ट्स डाली थी, जिस वजह से बेल्ट बड़ी हो गई है। लेकिन जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो हम ट्रिम कर लेंगे। अब ये बेल्ट को ब्लाउज़ के सीधी तरफ पे इस तरह से पलट के हमें रखना है, सेंटर से सेंटर मिलाते हुए होना चाहिए। और फिर हम यहाँ सेंटर से साइड की तरफ को इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ पे भी हम यहाँ पर ऐसे करके इसमें सिलाई लगा लेंगे। कैसे सिलना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए सेंटर से बिल्कुल सेंटर मिला के रखना है, इसको आप पिन से अटैच कर लीजिए और फिर यहाँ पर साइड में सिलाई लगानी है। तो सिलाई देखिए पीछे की तरफ पे आप देखेंगे जिसमें हमने पाइपिंग की सिलाई लगाई है ना, सेम इसी के ऊपर ऊपर पे ही हमें दूसरी सिलाई भी लगानी है। तो देखिए बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए, इस लाइन के ऊपर ही हमें सिलना है। सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी मैं इसमें सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए इसमें मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और अब इसमें हमें यहाँ पर ओवरलॉक कर लेना है ताकि धागे ना निकले। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा बचा है हमारा साइड में, इसको हमें कट करके अलग कर लेना है। तो ये यहाँ पे हमारी बेल्ट लग के तैयार हो गई है। अब इसमें यहाँ पर ऊपर पे हमें एक टॉप स्टिच भी लगा लेनी है। तो मैंने ये फ्रंट वाला पार्ट बना लिया है। अब हमें बैक वाला पार्ट बनाना है। तो यहाँ पर मैंने बैक वाले पार्ट ले रखा है और अस्तर के ऊपर मैंने मेन वाला फैब्रिक रखा हुआ है। और जो ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं ये कपड़े की उल्टी तरफ है, यानी कि रॉन्ग साइड है देखिए। और दोनों सीधी तरफ एक दूसरे के मुंह करते हुए है नीचे की तरफ पे। अब इसके नेकलाइन में हमें आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेनी है दोनों तरफ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसकी नेकलाइन में सिलाई यहाँ पर लगा ली है। अब थोड़ा थोड़ा छोटे छोटे से हमें कट्स लगा लेने हैं जिससे इसमें झोल ना आए। अब हमें इन दोनों कपड़ों को सीधी तरफ को इस तरह से पलट देना है। अब इसको सीधी तरफ में पलटने के बाद इसके पीछे पे जो हमने यहाँ पे डार्ट बनाई थी इसमें अब हम सिलाई लगाएंगे। तो इस सेंटर वाली लाइन से हमें कपड़े को इस तरह से फोल्ड करना है और जो ये हमारी चौक की लाइन है इस पर अब हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इसमें मैंने सिलाई लगा ली है और सीधी तरफ को पलटने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमें यहाँ पर प्लैकेट बनाना है। तो इस तरफ पे मैं आई बनाऊंगी। तो आई के लिए मैंने यहाँ पर तीन इंच चौड़ी पट्टी ले रखी है और इस पट्टी को अब हमें यहाँ पर इसके कोने पे रखना है और थोड़ा कपड़ा ऊपर से छोड़ दीजिएगा, बाकी इसमें सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमें इसको उल्टी तरफ को यानी कि कपड़े की रॉन्ग साइड की ओर को इस तरह से पलटना है और उसके बाद ऊपर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको अंदर को हम फोल्ड करेंगे और साइड से आधा इंच का कपड़ा हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और ये सिलाई मार्जिन तक यहाँ पर तक हम इसको एक बार और फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर अब सीधी तरफ पे आप देखेंगे कि कपड़ा एक इंच का हमारा एक्स्ट्रा बढ़ गया है। अब हमें इसमें यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम हुक के लिए आइज़ बनाएंगे। तो एक पार्ट बन गया। अब जिसमें हमें हुक बनाना है, हुक लगाना है, वो वाला पार्ट मैं ले रही हूँ। उसके लिए मैंने ढाई इंच चौड़ी पट्टी ली हुई है, 2.5 इंच चौड़ी पट्टी है और इसको भी हम यहाँ पर इस तरह से रखेंगे और इसमें भी सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने इसमें साइड में सिलाई लगा ली है। अब हम इसको उल्टी तरफ को पलट देंगे, यानी कि कपड़े की रॉन्ग साइड की ओर को। ऊपर से जितना एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको अंदर को फोल्ड किया और एक बार हम इसको बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करेंगे सिलाई वाली लाइन तक और इसको फोल्ड करने के बाद एक बार हमें इसको और पूरा कंप्लीट फोल्ड कर देना है। और सीधी तरफ को आप देखेंगे कोई भी कपड़ा एक्स्ट्रा नहीं बढ़ा हुआ है। तो बस इसमें अब हम हाथ से तुरपाई कर लेंगे या फिर आप सिलाई भी लगा सकते हैं। इसमें हम हुक लगाएंगे। अब ये बैक पार्ट यहाँ पे बनके तैयार हो गया है और एक दूसरे के ऊपर ये इस तरह से आ जाएगा प्लैकेट। अब मैं यहाँ पर फ्रंट वाला पार्ट ले रही हूँ और ये फ्रंट वाले पार्ट के ऊपर हमें बैक के दोनों हिस्से इस तरह से रखने हैं पलटते हुए। और उसके बाद इसके जो दोनों शोल्डर्स हैं इसमें हमें आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने शोल्डर्स में सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ्रंट वाला आर्महोल थोड़ा छोटा हो गया है बैक से, तो हमें दोनों के आर्महोल्स को बराबर कर लेना है। तो फ्रंट वाले के आर्महोल को मैं ट्रिम कर ले रही हूँ और साइड में भी आप देखिए बैक वाला पार्ट सिर्फ आधा इंच का ही बड़ा होना चाहिए फ्रंट से। अब मैं यहाँ पर एक उरे पट्टी ले रही हूँ और उरे पट्टी से इसके दोनों आर्म होल्स में हमें फिनिशिंग दे देनी है। तो देखिए दोनों आर्म होल्स मैंने यहाँ पे बना लिए हैं। अब ये जो बैक वाला पार्ट है इसको हमें बॉटम से डबल फोल्ड करना है। तो इसको डबल फोल्ड करने के लिए मैं यहाँ पर एक पट्टी ले रही हूँ और उसको कपड़े की सीधी तरफ पे लगाना है और फिर सिलाई लगा के इसको डबल फोल्ड कर देना है। उसके बाद यहाँ साइड में अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग भी हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली है, बॉटम को भी डबल फोल्ड कर दिया है। अब यहाँ पर इसका जो सेंटर वाला पार्ट है इसमें डिज़ाइन के लिए मैं यहाँ पर कुछ बटन्स लगा रही हूँ और ये ब्लाउज़ बनके तैयार हो गया है।